हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है virendra singh और आप जुड़े हुए इस यूट्यूब चैनल के साथ। होप कि आप सभी लोग ठीक होंगे, सुरक्षित होंगे, सेफ होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपनी फैमिली का ध्यान रख रहे होंगे। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं how to crack GATE examination in 2 months. 2 month में आप GATE एग्जामिनेशन क्रैक कैसे क्रैक करें, उसके लिए जो है हम बातचीत करने वाले हैं। तो जी हाँ, so there is a 2 month strategy जिसके ऊपर हम बात करेंगे in this particular for GATE BT। मैं इसके GATE BT के साथ साथ GATE XL के लिए भी बात करूंगा। फिलहाल के लिए हम बात करने वाले हैं how to crack GATE BT examination in 2 month. Okay, so what you have to do, so first 50 days के लिए अगर मैं स्ट्रेटेजी की बात करूं, because we have 2 months, so हमारे पास 60 डेज, 60 डेज में फर्स्ट 50, uh, डेज के लिए what should be your strategy, that set a daily target. आपको क्या करना है, आपको डेली टारगेट सेट करना है। एंड आफ्टर डेली टारगेट, आप डेली टारगेट में there is a 3 approach, as you know that SPR। आपने देखा होगा कि SPR अप्रोच को हमें फॉलो करना पड़ता है। So you know that that there is a S, P and R. S for study, P for practice and R for revision. ये अप्रोच चल रहा होता है S P R, study, practice and revision. इसी को हमें फॉलो करना है। ये डेली अप्रोच होना चाहिए आपका, this should be your daily approach. Daily आपका ये होना चाहिए SPR अप्रोच। स्टडी में क्या-क्या आप करेंगे, तो स्टडी में अगर हम बात करें तो आप जो करने वाले हैं, first of all make a short notes. आप शॉर्ट नोट्स बनाएं क्योंकि शॉर्ट नोट्स जरूरी है बनाने के लिए। <clears throat> जब भी आप पढ़ते हैं तो you have to make some of the short notes, it's necessary, क्योंकि अगर मैं कोई टॉपिक पढ़ रहा हूं तो GATE में खासकर उस टॉपिक से रिलेवेंट शॉर्ट नोट्स की महत्व या इंपॉर्टेंस जो है वो बढ़ जाती है। इंपॉर्टेंस क्यों बढ़ जाती है शॉर्ट नोट्स की? रीजन बीइंग that कि अगर हम कुछ अपीयर करें, कुछ भी तैयार कर रहे हैं तो वो GATE लॉन्गर वे में नहीं पूछता, GATE शॉर्टर वे में पूछता है। और जब वो शॉर्टर वे में पूछता है तो हमें क्या होता है कि हम अगर लॉन्गर वे में बार-बार उसको तैयार कर रहे हैं, बार-बार उसको पढ़ रहे हैं, तो पढ़ाई जो होती है, जो टाइम होता है वो काफी ज्यादा लग जाता है। तो शॉर्ट नोट्स तैयार करना थोड़ा सा हेल्पफुल हो जाता है लास्ट टाइम रिवीजन के लिए। तो you can prepare short notes, आप शॉर्ट नोट्स प्रिपेयर कर सकते हैं। और प्रिपेयर करने का तरीका क्या है, 10 ऑन 1 अप्रोच फॉलो कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, that you have, you can follow 10 on 1। आप 10 पेज पढ़े और उसको 1 पेज के लिए क्या करें, फॉलो करें। 10 ऑन 1 अप्रोच फॉलो कर सकते हैं। You can make short notes, yes. और शॉर्ट नोट्स के साथ साथ आपको क्या करना चाहिए, आपको जो है That make a formula sheet as well. Formula sheet भी तैयार कर सकते हैं। फॉर्मूला शीट जो होता है, कोई भी न्यूमेरिकल्स की बात की जाती है, एक कॉपी बना लीजिए, जितने भी फॉर्मूलेज होते हैं उन फॉर्मूलेज को क्या करिए, नोट डाउन कर लीजिए कि ये फॉर्मूला शीट्स भी आपको हेल्प करेंगे to revise all the formulas at a single time. आप फॉर्मूला शीट प्रिपेयर नहीं करेंगे तो क्या होगा कि लास्ट टाइम में जब आपको तैयारी करनी होगी तो आपके पास फॉर्मूला शीट है नहीं, फिर आप खोजते फिरेंगे, ढूंढते फिरेंगे, फिर जिसकी वजह से क्या होता है कि आपको प्रॉब्लम होती है। So that's why make a formula sheet as well. Apart from this आपको क्या करना है, that make a term sheet as well. Term sheet क्या होती है? टर्म शीट मतलब कई बार हमारे पास इंपॉर्टेंट टर्म्स होते हैं और उन टर्म्स का डेफिनेशन जो होता है हमें पता नहीं होता, तो एटलीस्ट डेफिनेशन तो नहीं, टर्म शीट तो बना सकते हैं। जैसे what is replication, what is the function of like DNA A, what is the function of DNA B, what is the function of DNA C, ये सारी चीजें आपके साथ होती है। तो इन सभी के फंक्शंस के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इन सभी के फंक्शंस को आइडेंटिफाई करने के लिए, इन सभी को रिकॉल करने के लिए ये टर्म शीट आपको क्या करेगा, काफी हेल्प करेगा, ठीक है ना। तो इस टर्म शीट की तैयारी कर, इस टर्म शीट को प्रिपेयर कर सकते हैं हम। Apart from this term sheet what you can do, आप इसके अलावा क्या कर सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो प्रैक्टिस करने के लिए जब मैं बात करूं तो practice from whatever you learn, जो भी आप प्रैक्टिस करते हैं, जो भी आप सीखते हैं, उससे आपको लर्न करना है। Practice from whatever you learn. आपने क्या किया, सीखा, प्रैक्टिस करना है। कहां कहां से प्रैक्टिस कर सकते हैं, एक तो आपके पास पाथफाइंडर है, right, you can use Pathfinder as well. Pathfinder की बुक्स आपके पास अवेलेबल होती है। साथ में आपके पास GATE के टेस्ट सीरीज होते हैं। We the team of eLearnam आपको प्रोवाइड करते हैं क्या, GATE का टेस्ट सीरीज eLearnam प्रोवाइड करता है। आप इस प्लेटफॉर्म से भी जुड़ सकते हैं eLearnam के साथ साथ। इसके अलावा कुछ और भी पीवाईक्यूज अवेलेबल हैं, that your PYQs are there. Follow this PYQs as well, this will help you. ये PYQs भी आपको हेल्प करेंगे। तो प्रैक्टिस कहां कहां से आपको करना चाहिए, कहां कहां से आप कर सकते हैं। GATE PYQs BT and XL, BT और एक्सेल का जो है PYQs करना है, राइट। जितने भी बीटी के हैं, जितने भी एक्सेल के हैं, उनको आपको रिवाइज करना है। साथ में IDBT, ICMR, TIFR and CSIR part B, DBT का, icmr का, टाइफर का, CSIR का, ये सब जो है आपको यूज करना है, ठीक है। इसके अलावा जो है क्वेश्चन बैंक ऑफ biology, एक टेस्ट बैंक ऑफ biology के नाम से आता है कैम्बेल का, इसको जरूर यूज करें, ये आपके बेसिक्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप अपने बेसिक्स को क्रैक करना चाहते हैं तो you can follow this question bank of biology, this, okay, तो आप फॉलो करें। प्रैक्टिस करने के बाद there is a third approach that is known as recalling. आपको रिकॉलिंग भी फॉलो करना है। How you can follow the recalling, कैसे कर सकते हैं रिकॉलिंग? रिकॉलिंग करने के लिए आपको क्या करना है भैया, विदाउट लुकिंग स्लाइड्स और नोट्स। स्लाइड्स और नोट्स पे लुकिंग मत करिए, मतलब आपने जो पढ़ा है कि रिप्लिकेशन इस तरीके से होता है, ऐसे ऐसे फॉलो करता है, ये सारी चीजें जो है आप पढ़ सकते हैं बाय रिकॉलिंग। मैंने एक वीडियो में रिकॉलिंग के बारे में डिटेल बताया है, आप चाहे तो उस पर्टिकुलरली वीडियो में जाके रिकॉलिंग के बारे में सीख सकते हैं। So what was your approach, what will be your approach? SPR को आपको फॉलो करना है। सबसे पहले सेट अ डेली टारगेट, एक डेली टारगेट सेट कर लिया, डेली क्या-क्या पढ़ना है, एंड उसके बाद लर्न, स्टडी करिए, देन प्रैक्टिस करिए एंड देन रिकॉल करिए। ये आपको करना होता है, राइट। ये आप करेंगे तो डेफिनेट सी बात है कि आप जो है अपने गोल तक पा सकते हैं, अपने गोल तक जो है पहुँच सकते हैं। इनके अलावा आपके पास क्या होगा, दैट हियर इज लाइक, अगर मैं बात करूँ so what to learn and how, क्या करना है और कैसे। फर्स्ट 50 डेज के लिए मैंने कुछ स्ट्रेटेजीज आपके लिए बताई हैं जो आप फॉलो कर सकते हैं। ये रहा आपके लिए कुछ बेसिक सा important topics as well as date. आपके पास अगर नहीं शेड्यूल है तो आप फॉलो कर सकते हैं कि 8 से 10 दिसंबर के लिए लगभग लगभग जो है आप इसका सहारा ले सकते हैं, ठीक है। 8 से 10 दिसंबर, मतलब 5 से 10 दिसंबर जो है आप फॉलो कर सकते हैं इसको, ठीक है। अपार्ट फ्रॉम दिस वन क्या करेंगे हम, आरडीटी को सेलेक्ट करिए और आरडीटी में कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स लिस्टेड आउट किया है मैंने, जैसे vector, restriction digestion, cDNA and the PCRs. You can, uh, like follow these important topics for GATE as well. 11 से 15 दिसंबर तक मॉलिक्यूलर biology को टारगेट करिए। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स क्या है, रिप्लिकेशन है, ट्रांसक्रिप्शन है और क्लासिकल जेनेटिक्स है, इसको फॉलो कर लीजिए। इसके बाद आपके पास क्या आता है, <clears throat> आपके पास है 16 टू 20 दिसंबर, ये अवेलेबल है। 16 टू 20 दिसंबर में क्या है, बायो प्रोसेस इंजीनियरिंग ले लीजिए। बायो प्रोसेस इंजीनियरिंग में कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं, जैसे कीमोस्टेट का कॉन्सेप्ट पता हो, ग्रोथ काइनेटिक्स का कॉन्सेप्ट पता हो, स्टेरिलाइजेशन का कॉन्सेप्ट, केएलए, स्केल अप और स्टोचियोमेट्री। ये कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है जिसको आपको टारगेट करना चाहिए, राइट। अपार्ट फ्रॉम दिस 21 टू 15 दिसंबर में animal and plant biotech, animal और प्लांट बायोटेक फॉलो कर सकते हैं, जिसमें इंपॉर्टेंट चीजें क्या है, कैलस का फॉर्मेशन, ग्रोथ, टेस्ट, एसे और सोमेटिक एम्ब्रियोज। ये सब इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। 36 से थ-, अ, 26 to 31 actually December, not Jan, there should be December, ये फॉलो करिए। Biochemistry, amino acid, enzyme, respiration, bioenergetics, ये फॉलो कर सकते हैं।
एक से पांच जनवरी के लिए इम्यूनोलॉजी ले लीजिए, उसमें एंटीबॉडी के क्लासिफिकेशंस पढ़िए, साइटोकाइंस का क्या फंक्शन है, हाइब्रिडोमा टेक्नोलॉजीज, इम्यूनो टेक्निक्स, ये फॉलो कर सकते हैं। वन टू फाइव जैन, एक से फाइव जैन के बाद six to seven Jan, cell biology, cell membrane, cell signalling, ligand, receptor and numericals. इसके साथ साथ मैथमेटिक्स का यूज करिए आप इलेवन टू फिफ्टीन, ये सारे कुछ स्पेसिफिक टॉपिक्स लिस्टेड आउट है, इनको यूज कर सकते हैं, राइट। एंड सिमिलरली सिक्सटीन, ट्वेंटी वन एंड ये सारे माइक्रोबायोलॉजी, बायोइन्फॉर्मेटिक्स एंड टेक्निक्स, ये मैंने लिस्ट आउट किए हैं। इन तरीके से जो है आप क्या कर सकते हैं, इन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को पढ़ सकते हैं, ठीक है। शेड्यूल बनाइए, टारगेट बनाइए और इन टारगेट के बेसिस पे अपनी तैयारी करिए। This will help you a lot, right. Apart from this अगर मैं आपसे बात करूं तो आपके पास क्या होना चाहिए, ठीक है, <clears throat> जरा देखिए, जनरल एप्टीट्यूड के लिए मैं बात करूं तो वर्बल एबिलिटी में इंग्लिश ग्रामर हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। तो जनरल एप्टीट्यूड में जो है दैट इंग्लिश ग्रामर है, देन उसके बाद इज एक डिफरेंट डिफरेंट केसेस है, सेंटेंस कंप्लीशन है, सेंटेंस कंप्लीशन हो सकते हैं, then verbal analogies, word groups, instructions and आपके लिए क्रिटिकल रीजनिंग्स, वर्बल, uh, कह सकते हैं कि डिटेक्शन, डिडक्शंस, ये सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आ सकते हैं। आ सकते हैं क्या? बिल्कुल आ सकते हैं। इनको भी आप पढ़ सकते हैं if you want to read. पढ़ सकते हैं क्या? बिल्कुल पढ़ सकते हैं। तो इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। अगर आप GATE के क्वेश्चन पेपर को उठा के देखिए तो ये सारे आपको इंपॉर्टेंट मिलेंगे, ठीक है। इसके अलावा जो है न्यूमेरिकल एबिलिटीज के क्वेश्चंस आते हैं, जैसे कि वर्क एंड टाइम, ठीक है, परसेंटेज, क्लॉक्स, एस आई सी आई ये आता है, न्यूमेरिकल एस्टिमेशंस आते हैं, न्यूमेरिकल रीजनिंग्स आते हैं एंड डेटा इंटरप्रिटेशंस आता है। आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है। सो जीएस में ये सारी चीजें आ सकती है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें जो है आपको बताई जा रही हैं, इनको आप पढ़ लीजिए। अपार्ट फ्रॉम दिस कहां से टारगेट कर सकते हैं जीए को? Previous year question papers and eLearnam courses. They are the two important sources that will help you a lot to crack this particularly GA section. ठीक है, नाउ तो what will be your approach? Practice करने के लिए क्या करना है भैया आपको? Strategy for last ten days practice करिए, एमसीक्यू ले लीजिए पाथफाइंडर का, वो पूरा रट डालिए। एक्सेल, biochemistry और माइक्रोबायोलॉजी को ले लीजिए, छोड़िएगा मत एक्सेल वाले क्वेश्चंस। dbt jrf के पार्ट बी के क्वेश्चंस, खासकर बायो प्रोसेस क्वेश्चंस जरूर सॉल्व करें, ये करें ही करें, रिकॉल करें क्योंकि ये आपको हमेशा हेल्प करने वाला है। इसके साथ साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो है वो मॉक टेस्ट के फॉर्म में दे।
2008 से लेके 2022 तक के क्वेश्चंस को एक एक पेपर को पकड़े और तीन घंटे में जो है डेली प्रॉपर एनवायरनमेंट में तीन घंटे मॉक टेस्ट की तरह दें। This will help you a lot to crack CS to GATE examinations. Okay, तो ये आप कर सकते हैं, ये करेंगे तो इनके अलावा जो है आपके पास मिल जाएगा क्या, GATE को Crack करने का तरीका। सो, मैं उम्मीद करता हूं कि ये जो वीडियो है आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर आपके लिए हेल्पफुल रहा ये GATE का वीडियो कि कैसे आप टू मंथ में GATE को Crack कर सकते हैं, तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and all the best.